Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ चुका हूं, जिसमें हम नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर जिसका नाम है chapter number eight, introduction to economics. तो ऑलरेडी मैं बता दूं कि ये चैप्टर को हमने शुरुआत किया था और ऑलरेडी एक लेक्चर इसका हमने पढ़ लिया है, कवर अप कर लिया है। तो आज हम इसका लेक्चर नंबर टू पढ़ने वाले हैं। और आपको एक और चीज बता दूं दोस्तों कि लेक्चर नंबर टू जो है इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, यानी कि आज ही ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा हमारा। तो छोटा सा ही चैप्टर था। फर्स्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था इकोनॉमिक्स क्या होता है, बेसिक इकोनॉमी क्या होती है, कैसे हम लोग कंपेयर करते हैं इकोनॉमी को, ये हमने डिस्कस किया था हमारे फर्स्ट लेक्चर्स में। तो प्लीज जाइए लेक्चर नंबर वन जरूर से देखिए, क्योंकि इकोनॉमी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है फ्यूचर के लिए भी, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो प्लीज स्टडी कर लेना। लेक्चर नंबर टू आज है, इसको भी देख लेना, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। और आपके बाकी के जो सब्जेक्ट्स है वो भी हमने कंप्लीट पहले ही करके रखे हैं, तो प्लीज जाइए प्लेलिस्ट में देख लीजिए। प्लेलिस्ट में हमने पूरे के पूरे जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, जितने भी lecture videos हैं, हर एक चैप्टर्स का हर एक स्टैंडर्ड वाइज हमने डाल के रखा हुआ है, तो आपको हेल्प हो जाएगा। प्लीज जाइए, जितना हो सके उतना कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। और आप जैसे कि आप जानते हो कि हमने एक नया चैनल को भी लॉन्च किया हुआ है इस वक्त, जिसका नाम है Jrtutorials national study. तो ये नेशनल लेवल का प्लेटफॉर्म है जिस पे आपको अलग अलग एनिमेशंस के साथ क्वालिटी वीडियोस देखने मिलेंगे, अलग अलग एनसीईआरटी और सीबीएसई बोर्ड के टॉपिक्स के ऊपर। तो ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस हमने डाले हैं, रोज वीडियोस आ रहे हैं वहां पे नेशनल स्टडी के ऊपर, तो प्लीज जाइए उसको भी प्यार दीजिए। लिंक न्यू चैनल का Jrtutorials national study का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, चेकआउट जरूर से कर लेना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। ठीक है, चलिए आ जाते हैं टॉपिक में फटाफट से। Introduction to Economics हमने देख लिया था कल के दिन, यानी कि पहला इकोनॉमी क्या होता है, इकोनॉमिक्स क्या होती है, बेसिक डेफिनेशन क्या होता है, ये सभी चीज और टाइप्स ऑफ इकोनॉमी हमने देखा था, किस प्रकार तीन टाइप की इकोनॉमी होती है, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी होती है, सोशलिस्टिक इकोनॉमी होती है। तीसरा हमने देखा था मोस्ट इंपॉर्टेंट मिक्स्ड इकोनॉमी जो इंडिया फॉलो करता है। इंडिया में भी मिक्स टाइप की इकोनॉमी होती है, यानी कि कुछ हिस्सा जो होती है जो प्राइवेट सेक्टर्स कंट्रोल करती है। जैसे कि आप देखोगे there are so many बड़े बड़े बिल्डर्स है, बड़े बड़े उद्योगपति, मिलियनेयर, बिलियनियर्स, वो कुछ हिस्सा कंट्रोल करते हैं हमारे देश में, एंड कुछ ऐसे हैं जो गवर्नमेंट कंट्रोल करता है। तो दोनों मिलकर कंट्रोल करते हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, ये हमने डिस्कस किया था कल के लेक्चर में, तो आप देख लेना जाके। आज शुरुआत करेंगे हम लोग कि ये जो इकोनॉमी है इसको हम लोग अगर एक ग्लोबल लेवल पे लेके जाए, ठीक है ना, ग्लोबल लेवल पे अगर हम लेके जाए इकोनॉमी को, तो वो क्या होता है। तो what do you mean by the global level of economy, और we can say it as the globalisation of economy. तो ये एग्जैक्टली क्या होता है, ठीक है ना, ग्लोबल लेवल ऑफ इकोनॉमी। ठीक है, तो हमने डिस्कस किया था इकोनॉमी हमारे देश के लिए कितना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जिस देश का इकोनॉमी अच्छा है ऑब्वियसली उस देश में क्या रहेगा, गरीबी ज्यादा नहीं रहेगी। अगर देश का इकोनॉमी अच्छा है यानी जीडीपी अच्छा है तो उस देश में गरीबी जो है वो काफी कम रहेगी। पर कैपिटा जो इनकम होता है ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इन द in a country's economy और इन ए कंट्रीज जीडीपी। ठीक है, तो ग्लोबलाइजेशन की अगर हम बात करें, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो देश है या फिर कोई भी दुनिया का जो देश है वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। ऐसा कोई भी कंट्री नहीं होगा जो एक जगह रुका है, वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, यानी कि उसके अंदर इंप्रूवमेंट हो रहा है, उसके अंदर मॉडर्नाइजेशन आ रहा है, टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड चीजें आ रही है, तो कई सारी चीजें हो रही है। इसका मतलब क्या है, हर एक फील्ड में अलग अलग तरीके से तरक्की हो रहा है, तरक्की होने की वजह से पैसा भी बन रहा होगा, और पैसा बन रहा है तो ऑटोमेटिकली उस देश का इकोनॉमी जो होगा दोस्तों वो भी आगे बढ़ रहा होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझ लेते हैं कि आज से हम 50 साल पहले इंडिया की बात करते हैं। 50 साल चलो मैंने छोटा बोल दिया, हम बात कर लेते हैं आजादी की टाइम, यानी 1947 की बात कर लेते हैं। ठीक है ना, 1947 में समझ लो हमें आजादी मिली थी। आज का जो तारीख है दोस्तों वो है 22 2022, यानी कि लगभग हम कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाता है दोस्तों, कैलकुलेट कर लो, 53 प्लस 27 कितना हो जाता है, 53 प्लस 27 दैट इज लगभग 80 ईयर्स हो गए। ठीक है, लगभग 80 ईयर्स, यानी कि हमें आजाद हुए लगभग 80 साल हो गए हैं या फिर होने वाले हैं, इस साल हो जाएगा। ठीक है, अब एक सवाल मेरे मन में आता है कि क्या ये 80 साल में हमारा देश जितना गरीब पहले था 1947 के टाइम में, आज भी उतना ही गरीब है क्या 2022 में? तो आपका सीधा सीधा आंसर होगा, आप कमेंट बॉक्स में जरूर से करो, अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हो तो जरूर से कमेंट करना। लेकिन सीधा सीधा जवाब यही होगा कि आप लोग बोलेंगे यस, हमारे देश ने काफी ज्यादा तरक्की की है। और तरक्की किस मामले में की है, बहुत सारी चीजें। अगर आप बोलोगे सर हमारे देश में इंडस्ट्रीज आ गई है, ठीक है, हमारे देश में डिजिटल चीजें आ गई हैं, ठीक है, जो एक टाइम पे हम कुछ चीज अफोर्ड नहीं कर सकते तो आज वो चीज अफोर्ड कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी, आप मोबाइल फोन से हमारी वीडियो देख रहे हो चैनल पे, यूट्यूब पे, ये भी तो एक टेक्नोलॉजी है। यानी कि जब धीरे धीरे ये सब चीज हो रहा है तो कहीं ना कहीं हमारे देश का जो इकोनॉमी होगा दोस्तों ग्लोबलाइजेशन के हिसाब से बढ़ रहा होगा। और ग्लोबलाइजेशन का एक्चुअल में मीनिंग होता है पूरा वर्ल्ड, ठीक है ना, हम इकोनॉमी की जो बात कर रहे हैं, लेकिन ग्लोबलाइजेशन का एक्चुअल मीनिंग होता है पूरे वर्ल्ड। तो पूरे वर्ल्ड का इकोनॉमी भी बढ़ेगा, क्योंकि अगर हर देश का इकोनॉमी बढ़ रहा है, इंडिया का बढ़ रहा है, पाकिस्तान का बढ़ रहा है, उधर यूएसए का बढ़ रहा है, इधर चाइना का बढ़ रहा है, नीचे ऑस्ट्रेलिया का बढ़ रहा है, अगर हर देश का इकोनॉमी धीरे धीरे ईयर बाय ईयर बढ़ते जा रहा है, इसका मतलब पूरे ग्लोबल लेवल पर अगर हम कंसीडर करें, पूरे वर्ल्ड के लेवल पर कंसीडर करेंगे, तो पूरे वर्ल्ड का यानी ग्लोबलाइजेशन जो है उसका इकोनॉमी भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है दोस्तों। तो इससे ये एक चीज हमें पता चल जाता है। ठीक है, तो जो वर्ल्ड का इकोनॉमी होता है, जो वर्ल्ड का इकोनॉमी होता है, इसको किसी बॉर्डर की जरूरत नहीं है। ये जो वर्ल्ड इकोनॉमी होता है ये क्या होता है, बॉर्डरलेस होता है। बॉर्डरलेस का मतलब क्या होता है दोस्तों, कि क्या मुझे बता सकता है कोई कि जैसे हम यहां से आ, इंडिया से चाइना जाना चाहते हैं तो हम बिंदास चले जाएंगे क्या? नहीं, हमें वीजा लेना पड़ेगा, हमें पासपोर्ट चाहिए, हम फ्लाई करके जा सकते हैं, पैदल चल के तो जा नहीं सकते, जाने वाले जाते हैं लेकिन it is not practically possible nowadays, इतने सारी सिक्योरिटी चेकिंग होती है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, बॉर्डर आ जाते हैं, तो हम जा नहीं सकते। लेकिन जहां तक इकोनॉमी वाली बात होती है, इकोनॉमी का मतलब क्या होता है, किसी चीज से पैसा जब जनरेट होता है उस चीज को इकोनॉमी माना जाता है। जैसे कि कोई भी चीज बना रहे हो, अगर इंडिया कुछ चीज बना रही है तो उसको बाहर बेच रही है तो वो पैसा भी तो बदले में दे रही है। कोविड के टाइम पे बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो इंडिया ने प्रोड्यूस की थी। Hydroxychloroquine one of the most important medicine जो हमारे इंडिया मैन्युफैक्चर कर रहा था और उसको अलग अलग देश में वो सप्लाई कर रहा था। यूएसए तो बहुत ज्यादा डिमांड कर रहा था, यूके डिमांड कर रहा था, तो हमने यूएसए को सप्लाई किया, उस मेडिसिन को यहाँ पे यूएसए में सप्लाई किया, ठीक है। अब यूएसए में सप्लाई करने के बाद तो यूएसए क्या, अच्छा हुआ थैंक यू इंडिया, इतना बोल के चला गया कि नहीं, बदले में तो पैसे भी भेजा होगा ना यार। अगर फॉर एग्जाम्पल एक हजार करोड़ का अगर हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन उसने लिया होगा तो बदले में कुछ पैसे दिए होंगे, हजार करोड़ के दिए होंगे। तो हमारे देश में क्या आ रहा है, पैसा आ रहा है, हमारे देश में पैसा आ रहा है, यानी कि हमारी इकोनॉमी पे असर हो रहा है और इकोनॉमी क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो कहीं ना कहीं हम कुछ भी चीज अगर मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं और उसको बेच रहे हैं, यानी कि ट्रेड कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं एक कंट्री से दूसरे कंट्री के बीच में, तो इससे फायदा क्या हो रहा है, हमारा पैसा जनरेट हो रहा है, हमारे देश का इकोनॉमी जीडीपी जो है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और यही चीज तो है। तो इसका मतलब क्या है कि ये एक बॉर्डरलेस है, इसको कोई भी बॉर्डर की जरूरत नहीं है कि यार हम अमेरिका में नहीं जा सकते, हम चाइना में जाकर ट्रेड नहीं कर सकते, हम किसी में ट्रेड नहीं कर सकते, देयर आर नो लिमिटेशन, ठीक है। और नेचुरल रिसोर्सेज भी जो है ना, इसके हिसाब से वो चीजें वर्क करती है, ठीक है। तो ये सब चीज आपको ध्यान में रखना है, ओके। एंड साथ ही में बात करें कि इकोनॉमी बहुत सारे अदर फैक्टर्स के ऊपर भी डिपेंड करता है यहाँ पे, ठीक है, जिसमें आपके प्रॉफिट एंड साथ ही में जो कैपिटल होते हैं, लेबर होते हैं, टेक्नोलॉजी होते हैं, ये सब एक कंट्री से दूसरे कंट्री के बीच में तालमेल के हिसाब से होता है। And there will be no border, यार कोई बॉर्डर की जरूरत नहीं। आप कोई चीज खरीदते हो दूसरे कंट्री से, दूसरा कंट्री आपको कुछ बेचता है, तो इसमें कोई बॉर्डर बीच में नहीं आता, आपके बीच में एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, बस आप ट्रेड करो यहाँ से वहाँ, ठीक है, और बदले में पैसे जनरेट करो, और इसी से इकोनॉमी जो होगी वो देश की बढ़ती जाएगी, ठीक है ना। और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे होते हैं जो अच्छी तरीके से कोऑपरेट करते हैं, बहुत सारे ऐसे कंट्रीज होते हैं जो एक दूसरे को कोऑपरेट करते हैं, और एक तरीके से इन्वेस्टमेंट पर्पज भी बहुत सारे देश पैसा लगाते हैं। आपने फॉरेन इन्वेस्टर्स का नाम सुना होगा, जैसे कि बहुत सारे लोग अगर स्टॉक मार्केट वगैरह में नॉलेज रखते होंगे तो उनको ये मेरा वर्ड समझ में आ जाएगा, फॉरेन इन्वेस्टर, ठीक है ना। फॉरेन इन्वेस्टर्स क्या होते हैं, जैसे कि अब हमारे देश का कोई भी एक्स वाई जेड कंपनी है, एक्स वाई जेड नाम का कोई कंपनी है, तो उसके जो शेयर्स होते हैं, जो शेयर्स होते हैं ना, स्टॉक बोलते हैं हम लोग, स्टॉक मार्केट में जो शेयर्स होते हैं, तो शेयर्स को क्या करते हैं, बहुत सारे जो ये होते हैं फॉरेन इन्वेस्टर्स होते हैं, इन शेयर के ऊपर पैसा लगा देते हैं। तो पैसा लगा दिया, इसका मतलब पैसा किसके पास आया, उस एक्स वाई जेड कंपनी के पास आया, और उस एक्स वाई जेड कंपनी के पास अगर पैसा आ रहा है तो ये किसको देगा टैक्स, गवर्नमेंट को ही देगा। गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा है, यानी कि ऑब्वियसली हमारे देश का जीडीपी इंक्रीज हो रहा है, हमारा देश का इकोनॉमी जो है दोस्तों वो भी इंक्रीज हो रहा है। तो इससे कहीं ना कहीं अगर व्यापार हो रहा है, फॉरेन इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, फॉरेन वाले लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, तो हमारे देश का इकोनॉमी ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि ग्लोबल लेवल कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी प्रकार हमारे इकोनॉमी वाइज ग्लोबलाइजेशन हो रहा है। समझ में आ रहा है, क्लियर है? आगे बढ़े तो नेक्स्ट टॉपिक, एक आखिरी टॉपिक है इस चैप्टर का जिसको हम डिस्कस करेंगे, जिसको हम बात करेंगे कि ये ग्लोबलाइजेशन जो हो रहा है इकोनॉमी का, इसका मेन उद्देश्य क्या है, इसका मेन फंक्शंस क्या है, ये छोटा सा हम लोग देखेंगे टॉपिक, इसके ऊपर नजर डालने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली बात करें हम लोग, ये जो फंक्शंस है इकोनॉमी का ग्लोबलाइजेशन लेवल पे, वो क्या है कि हर कंट्री का अगर आप सोचोगे हर कंट्री का एक पैसा बनाने का एक टेक्निक होता है, पैसा जनरेट करना। वो छापना नहीं बोल रहा हूँ, नहीं तो आप बोलोगे कि सर पैसा नहीं है तो छाप लो ना, बराबर ना, बहुत गवर्नमेंट गवर्नमेंट ही पैसा बनाती है। तो आप बोलोगे कि सर अगर कोई देश गरीब है, अगर कोई देश गरीब है तो पैसा क्यों नहीं बनाते हैं? तो इसका जवाब दोस्तों आज नहीं दूंगा यार, बहुत सिली क्वेश्चन है, नहीं तो बहुत सारे लोग के मन में आता होगा, छोटे बच्चों के मन में कि यार हमारे गवर्नमेंट ही पैसा प्रिंट करती है, तो अगर कोई देश गरीब है तो क्यों ना इतना सारा पैसा प्रिंट कर लिया जाए और फ्री में लोगों को बांट दिया जाए। तो ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता दोस्तों, इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक है, कभी और एक्सप्लेन करेंगे क्योंकि हम सिलेबस से भटक जाएंगे, फिर बहुत लंबा टॉपिक है वो। तो अगर आप डिमांड करोगे तो मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, जे आर टॉक्स वगैरह पर बना दूंगा कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो हम बात करें फंक्शंस की, तो इकोनॉमी के फंक्शंस ये कि हर कंट्री का एक अपना अपना क्या होता है, एक इकोनॉमी होता है, अलग अलग तरीके से वो रन करता है, ठीक है ना। इकोनॉमी जो होता है हर देश का अपनी अपनी तरीके से रन करता है। और इसका जो मेन फंक्शन है इकोनॉमी का, अगर हम मेन फंक्शन की बात करें तो वो ये होता है कि अगर हम कोई भी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं, कोई भी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं, समझ लो इंडिया में वो प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है, तो इसमें उस चीज़ का क्वालिटी कैसा है, उस चीज़ का क्वांटिटी कैसा है, वो भी डिपेंड करता है। अगर वो बढ़िया नहीं होगा तो आप उसको फ्यूचर में बेच नहीं पाओगे और उसके वजह से जो इकोनॉमी जनरेट होनी चाहिए वो जनरेट नहीं हो पाएगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो प्रोडक्ट की क्वालिटी एंड क्वांटिटी ये भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, ठीक है ना। और साथ ही में जैसे कि बहुत सारी कंपनीज होती हैं, अगर वो कुछ भी केमिकल प्रोडक्ट्स बना रही है या फिर कोई भी नॉर्मल कोई भी प्रोडक्ट बना रही है, केमिकल नहीं, मैं कुछ भी बात कर सकता हूँ, कोई भी प्रोडक्ट्स अगर वो बना रही है तो बनाने में कुछ खर्चा लगता है, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोडक्शन कॉस्ट। तो प्रोडक्शन कॉस्ट को मिनिमाइज करना ये भी बहुत बड़ा चैलेंज होता है और ये भी एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है इकोनॉमी का। जैसे कि अगर आप उस प्रोडक्ट का जो प्रोडक्शन कॉस्ट है उसको मिनिमाइज कर दोगे तो आप उसको अच्छे दाम में बेच सकते हो। लेट्स सपोज एग्जांपल के तौर पे एक्सप्लेन करता हूं कि समझ लो आपके पास कोई टैलेंट है, जैसे मार्कर है, ये नॉर्मली मार्केट में तीस रुपए का बिकता है, ठीक है ना। मैं खरीद के लाता हूँ ये मार्कर आपको पढ़ाने के लिए, तो नॉर्मली तीस रुपए का ये मार्कर बिकता है। कितने रुपीस का बिकता है दोस्तों? थर्टी रुपीस का ये मार्कर जो है बिकता है। लेकिन जो ये मार्कर बनाती होगी, ठीक है ना, ये जो भी कंपनी का होगा, यहाँ पे तो अभी मिट गया है, लिख रहा नहीं है, तो जो भी कंपनी का ये मार्कर होगा, समझ लो एक्स वाई जेड कंपनी का कोई मार्कर है, ठीक है ना, एक्स वाई जेड कंपनी का मार्कर है, एंड वो कंपनी बना रही है बीस रुपए में, वो मार्कर को वो कंपनी बना रही है बीस रुपए में, बेच कितने में रही है? तीस रुपए में। तो उसको प्रॉफिट कितना हो रहा है दोस्तों? उस कंपनी को जो प्रॉफिट हो रहा है वो टेन रुपीज हो रहा है, और वो प्रॉफिट का क्या करेगा, वो टैक्स भरेगा, जो भी जितना भी परसेंट टैक्स लगे, पांच परसेंट दस परसेंट जितना भी होगा वो टैक्स भरेगा, तो उसको गवर्नमेंट को टैक्स भरना पड़ेगा। आप जानते हो प्रॉफिट का टैक्स भरना पड़ता है ना, जितना भी जनरेट हो रहा है रेवेन्यू इनकम, उसके हिसाब से कंपनीज को टैक्स भरना होता है, ठीक है ना। जीएसटी वगैरह भी लगता है, ठीक है, अठारह अठारह टक्का जीएसटी लग जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब एक चीज समझो, एक चीज समझो, अगर देश का इकोनॉमी मुझे ज्यादा करना है, अगर देश का इकोनॉमी ज्यादा होना है, तो यहां पे अगर वो कंपनी ने बीस रुपए के बदले अगर इस चीज को सिर्फ दस रुपए में बनाया होता तो प्रॉफिट कितना होता? बीस रुपया। अगर प्रॉफिट बीस रुपया होता तो टैक्स भी जो जाता गवर्नमेंट को वो बीस रुपए के हिसाब से जाता, तो इसका मतलब ज्यादा जाता। समझ में आ रहा है? यानी कि अगर कोई भी कंपनी ज्यादा प्रॉफिट कमाएगी तो उसका अमाउंट ऑफ जो परसेंटेज गवर्नमेंट को जाएगा एज ए टैक्स वो भी ज्यादा जाएगा, जिसकी वजह से गवर्नमेंट के पास पैसा ज्यादा आएगा, जिसकी वजह से देश का जो इकोनॉमी है, जीडीपी जो है, क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो ये सब चीज हमें बहुत सिंपल तरीके से समझाने की हम कोशिश कर रहे हैं कि मिनिमाइज करना प्रोडक्शन कॉस्ट को, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ ही में जो भी नेशनल इनकम है उसको डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है ना, सोशल एंड इकोनॉमिक इनजस्टिस के हिसाब से, ठीक है, जस्टिस के हिसाब से इसको आगे लेके जाना, ये भी एक बहुत बड़ा आप बोल सकते हो इकोनॉमी का क्या है, फंक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंटली। एंड साथ ही में अगर बात करें कि आपको ये भी डिसाइड करना पड़ेगा, इकोनॉमी को अगर बूस्ट करना है तो ये भी डिसाइड करना पड़ेगा कि गुड्स जो होगा, यानी कि जो प्रोडक्ट होगा, जो सामान होगा, वो कहां किसके थ्रू प्रोड्यूस करना है, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाएगा, ठीक है। एंड साथ ही में जो भी इकोनॉमी के लिए फायदा रहे, फ्यूचर के लिए, देश के इकोनॉमी के लिए फायदा रहे, वो गवर्नमेंट उसके हिसाब से वो काम करे, तो ये सब चीज जो है वो इसके अंडर में आ जाता है। क्लियर है। और इसी प्रकार इकोनॉमी हमारा आगे देश में बढ़ता रहे और एक बैलेंस बनते रहे, लिमिटेड सोर्स के बीच में और अनलिमिटेड सोर्स के बीच में एक बैलेंस मेंटेन रहे, और यही चीज करवाता है हमारा फंक्शंस ऑफ द क्या, इकोनॉमी। क्लियर है? तो समझ में आ गया होगा इकोनॉमी क्या था, ये तो हमने डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी लेक्चर नंबर वन में, लेकिन ग्लोबलाइजेशन लेवल पे कैसे इकोनॉमी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और साथ ही में इसका फंक्शंस क्या है, ये हमने आज के इस वीडियो में डिस्कस कर दिया। तो इसी के साथ ये जो टॉपिक है आज का दोस्तों, ये होता है समाप्त। एंड दोस्तों आपको बता दूं, इसी के साथ हमारा आज का जो लेक्चर वीडियो है और आज का ये जो चैप्टर है जिसका नाम है Introduction To Economics, ये भी हो गया टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, ये चैप्टर फिनिश हो गया। तो आज का वीडियो इसी के साथ मैं समाप्त करूंगा और उम्मीद करता हूं कि आपको ये चैप्टर और ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो प्लीज हमें अपनी राय और सजेशन जरूर से कमेंट बॉक्स में करके दिखाना। ऐसे ही और भी जो बचे कुछ चैप्टर्स हैं आपके सिलेबस के, वो हम लोग कंप्लीट कर देंगे। बाकी साइंस एंड मैथ्स पूरा कंप्लीट है, हिस्ट्री Geography सिविक्स के भी ऑलमोस्ट 99% सिलेबस कंप्लीट है। तो जाइए अच्छे से पढ़ाई करते रहो, अच्छे से एग्जाम्स लिखते रहो, अच्छे से मार्क्स लेकर आते रहो, ठीक है। बस इतना ही बोलना चाहूंगा। वीडियो समाप्त होता है। वीडियो पसंद आए दोस्तों, अच्छा लगा है चैप्टर, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, अच्छे से जितना हो सके मैक्सिमम पीपल के पास पहुंचा देना। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना एंड साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.